नमस्कार दोस्तों, welcome back to NKC news. दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं उनहत्तर हज़ार भर्ती को लेकर। दोस्तों, आंसर की को लेकर क्या अपडेट आई है पूरी अपडेट अभी देखेंगे दोस्तों। और दोस्तों, Official Notice आया है तो आपको दिखाते हैं क्या क्या अपडेट निकल के आ रहे हैं, पूरी अपडेट अभी देखेंगे। जानते हैं कि दोस्तों आज आपका आंसर की आना था तो पूरी अपडेट निकल के आया है सामने। और दोस्तों आपका रिजल्ट किस पर आ रहा है वो भी देख लेंगे दोस्तों, क्योंकि जानते हैं रिजल्ट भी दोस्तों अब जारी होने जा रही है आपको, और चार लाख अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। दोस्तों सचिव द्वारा क्या अपडेट निकल के आया पूरी अपडेट देखेंगे, और योगी आदित्यनाथ ने भी क्या कहा है वो भी देख लेंगे रिजल्ट को लेकर। तो दोस्तों उससे पहले जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उसके पास मिलेगा छोटा सा नन्हा सा बेल बटन, उसको भी दबा देना ताकि काम खबरों के साथ आप अपडेट रह पाएंगे। तो पूरी अपडेट अभी देखेंगे दोस्तों। पूरी खबर देने से पहले एक नज़र इधर भी देख लेंगे, जिसे यहाँ देख पा रहे हैं कि टीटी 2018 में गलत सवालों पर जवाब तलब थी। दोस्तों ये बिल्कुल ताज़ा खबर निकल कर आ रही है, मैं जिसे कि आपको सवेरे भी बताया था और बहुत सारे जो हैं अभ्यर्थी नहीं देख पाए थे। दोस्तों फिर से मैं थोड़ा सा इसको दिखा देना चाहता था, इसलिए मैं दिखा रहा हूँ। और उसके बाद उनहत्तर हज़ार छः भर्ती की आय और बढ़ेंगे। यहाँ से देख पा रहे हैं यूपी टीटी दो हज़ार अठारह में प्रश्नों को गलत जो आपको सही मानने के खिलाफ देख रहे हैं। दाखिल याचिका पर हाई कोर्ट ने प्रदेश सरकार और सचिव परीक्षा नियामक पदाधिकारी से जवाब मांगा है। याचिका में आरोप है कि पूछे गए कुछ प्रश्न सही नहीं है और पदाधिकारी द्वारा जारी संशोधित आंसर की को लेकर आपत्ति है। और याचिका में 30 नवंबर 2018 को जारी संशोधित आंसर की और दिसंबर देख रहे हैं दिसंबर 2018 को जारी परिणाम रद्द करने की मांग की गई है। तो आपको पता है कि दिसंबर में इसका जो है परिणाम जारी किया गया था और अब इसको है परिणाम को रद्द करने की मांग की गई है। और श्वेता पाठक और 31 अन्य जो याचिका कर चुके हैं उन याचिकाओं पर न्यायमूर्ति सुनीता अग्रवाल ने 6 मई तक सचिव परीक्षा नियामक पदाधिकारी को इस मामले में हलफनामा दाखिल करने का निर्देश दे दिया है। यहाँ देख रहे हैं कि एक महीना का टाइम बचा है, यानी एक से डेढ़ महीना के भीतर उसको जवाब देना पड़ेगा। और यदि देख रहे हैं यदि जवाब नहीं दाखिल होता है तो किसी ऐसे अधिकारी को अदालत में हाजिर होना होगा जिसे पूरे मामले की जानकारी हो, यानी जो संपूर्ण जानकारी हो जिस अधिकारी को, उसको वहाँ पर मौजूद होना होगा। और देख रहे हैं अधिकारी को संशोधित आंसर की और उस जारी परिणाम के पूरे रिकॉर्ड के साथ हाजिर होना होगा। और याचीगण का कहना है कि एक अन्य याचिका दिव्यांशु मिश्र व अन्य में भी इसी मामले को उठाया गया है, जिस पर हाई कोर्ट ने जवाब मांगा था और मगर अब तक कोई जवाब दाखिल नहीं किया गया है। याचिका में कहा गया है कि टीटी दो हज़ार अठारह की आंसर की जारी होने के बाद जो है याचीगण की ओर से 20 से 22 प्रश्न के उत्तर को लेकर आपत्ति जताई गई थी और इस पर जो है सचिव परीक्षा नियामक पदाधिकारी ने प्राथमिक टीटी के पर तीन प्रश्नों और उच्च प्राथमिक टीटी के दो प्रश्नों पर ही आपत्तियां स्वीकार की, यानी एक्सेप्ट की थी और शेष आपत्तियों को नहीं माना, जो जितना भी आपत्तियां थी। तो यहाँ से देख पा रहे हैं कि याचीगण का कहना है कि संशोधित आंसर की सही नहीं है और इसे रद्द कर याचीगण को उनके द्वारा दिए गए सही जवाब को अंक दिया जाए और तथा परीक्षा परिणाम संशोधित किया जाए, यानी परीक्षा परिणाम को भी रद्द करने के लिए कह रहे हैं, यानी पूरा पुनः जो है परिणाम इसको संशोधित करके जारी करने के लिए बोल रहे हैं। तो ये पूरी अपडेट है टीईटी के लेकर पूरी अपडेट आप देखेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। तो दोस्तों सबसे पहले बता दें आपको कि आज योगी आदित्यनाथ आने वाले थे, जिसे मैं आपको बता रहा था, लेकिन दोस्तों आज नहीं आ पाए हैं और ये सभी वहाँ पर ही रह गए। जानते हैं कि सब आने वाले थे, लेकिन दोस्तों कुछ कारण ये दोस्तों गोरखपुर में रह गए थे योगी आदित्यनाथ। तो देखिए गोरखपुर से अब देखिए कल वो ज़रूर आएंगे, क्योंकि देखिए कल आपका इस पर फाइनल डिसीजन लेंगे और वो आए नहीं हैं। और सचिव द्वारा देखिए क्या कहा गया है, सचिव पर आज जितने भी अभ्यर्थी थे आज भी वहाँ पर सभी कह रहे थे। तो देखिए सचिव क्या बोल रहे हैं, कहे हैं जो देखिए योगी आदित्यनाथ का इंतज़ार कीजिए, नहीं तो वो आते तो मैं आंसर की जारी कर देता, लेकिन सचिव नहीं आने के कारण वो जारी नहीं कर पाए हैं और उन्हीं को वो आदेश के पालन करेंगे, क्योंकि ऐसे बोलेंगे अभ्यर्थी तो ऐसे जारी कर नहीं सकते हैं आंसर की को, इसलिए देखिए आंसर की जारी नहीं किए हैं। तो दोस्तों आप लोग धैर्य रखिए, कल हो सकता है आएंगे और आपका फाइनल डिसीजन इस पर लेंगे। दूसरी बात ये निकल के आ रही है कि आपका देखिए जो आंसर की आएगा तो उसमें नंबर तो किसी के नहीं भरेंगे जो शिक्षा मित्र वाले हैं, और जो जो बच जाएंगे जनरल वाले हैं दोस्तों, जो general S C S T category के हैं वो सबको नंबर थोड़ा मोड़ा भर सकता है। और बात कर लेंगे कट ऑफ की लेकर, देखिए कट ऑफ जो है आपका साठ पैंसठ रहने की कम चांस है, क्योंकि आएंगे तो इनके बारे में ही वो कहा जाएगा, क्योंकि जानते हैं कि साठ पैंसठ का मामला भी है और चालीस पैंतालीस तो हाई कोर्ट ने डिसीजन दे चुका है, तो आपका ये साठ पैंसठ कम होने की उम्मीद है। तो दोस्तों आप लोग इंतज़ार कीजिए और देखिए उम्मीद हम लोग रखते हैं यही कि आपका साठ पैंसठ हो जाए, लेकिन ऐसा होने का चांस बहुत कम है। और बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसा भी हैं कमेंट कर रहे हैं कि सर जी जो है इसका जो है डायरेक्ट रिजल्ट ही मतलब ये पूरा परीक्षा ही रद्द करके पुनः परीक्षा लिया जाए, यहाँ परीक्षा जो है रद्द करने की बात कर देता है। तो दोस्तों देखिए रद्द होने की कम चांस है, क्योंकि रद्द को लेकर भी रिट लगा था जिस पर कि कोर्ट ने सुनवाई की और उसको फिर रोक के छोड़ दिया, उस पर कुछ फाइनल डिसीजन भी नहीं लिया और न ही कुछ बोला भी। तो दोस्तों देखिए आपको रद्द नहीं होगा, हो सकता है आपका कट ऑफ साठ पैंसठ जाने की कम उम्मीद है, लेकिन देखिए उम्मीद जताइए, हो सकता है चला जाएगा तो, तो अलग बात है। जहाँ तक तो अभी तो सभी को पता है कि चालीस पैंतालीस का ही फाइनल डिसीजन आया है और रिजल्ट भी इसी पर आने की पूरी पूरी संभावना है। और देखिए आपका कम चांस है साठ पैंसठ जाने की, क्योंकि सरकार डबल बेंच में जाने की राह में नहीं है और बहुत सारे अभ्यर्थी हैं उनको गुहार लगाएंगे, क्योंकि जानते हैं कि जो एजी हैं, एजी को भी बोले गए हैं जो इसका नब्बे संतानवे का मामला लेकर पूरी तरह से उनको समझाया, फिर भी वो नहीं समझे और वहाँ से निकल गए थे। तो कुछ वो करेंगे तो मैं आपको सबसे पहले अपडेट करूँगा। साठ पैंसठ का देखिए मामला नहीं जा सकता है और नब्बे संतानवे होने की चांस कम है। तो जैसे भी देखिए अपडेट आएगा मैं आपको सबसे पहले अपडेट अवश्य करूंगा और आंसर की इंतज़ार कीजिए। हो सकता है देखिए सरकार कुछ फाइनल डिसीजन कर ले लेंगे तो आपका आ सकता है, क्योंकि सभी जो है निर्णय योगी आदित्यनाथ पर ही निर्भर कर रहा है। आपको पता होगा कि सरकार जब तक फाइनल कुछ नहीं बताएंगे तब तक वो आंसर की नहीं जारी कर पाएंगे। सचिव जो हैं तो सचिव भी यही बता रहे थे सरकार के इंतज़ार कीजिए, और आए नहीं हैं, वो आ जाते तो आज ही वो जारी कर देते आंसर की। दोस्तों जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप सब जा भी सकते हैं, पीएनपी पर जाके उनको पूछ भी सकते हैं जो स्टूडेंट हैं, सर जी ये क्यों आंसर क्यों इतना लेट क्यों करवा रहे हैं, वो भी वहाँ पर बोल सकते हैं और जल्दी से जल्दी योगी आदित्यनाथ को बुलवा के वो आंसर की जारी करवा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा कुछ कर नहीं रहे हैं, क्योंकि देखिए योगी आदित्यनाथ तो आएंगे, उनको जब तक पूरी तरह से सभी लोग लगेंगे नहीं तो आने में लेट कर देते हैं। तो आएंगे तो ज़रूर, ऐसा तो है नहीं कि नहीं आएंगे, लेकिन देखिए वो कब आएंगे, इतना लेट लगेगा तो लेट लतीफ़ी के चक्कर में आप लोग को मानसिक उत्पीड़न का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जानते हैं डेली डेली वो लेट ही कर दे रहे हैं। और इसी तरह से ऑर्डर में हो गया है। ऑर्डर आपको पता है कि ऑर्डर पहले ही रिजर्व किया गया था फरवरी में जाके, यानी मार्च और देख रहे हैं अप्रैल में जाके वो लाइव किया गया है, यानी एक से डेढ़ महीना उधर टाइम ले लिया है। एक एक चीज़ में एक से डेढ़ महीना टाइम लेता है, यानी डेढ़ महीना टाइम मनी उधर ले लिया है, अब डेढ़ महीना लगता है, फिर आपको आंसर की में जारी करने में लगेगा टाइम, फिर आंसर की जारी करेगा, उसके बाद जो है फिर आपका हो सकता है एक दो दिन में रिजल्ट आएगा, नहीं तो इसमें भी हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन घिस सकता है, कोई ठीक नहीं है इसका। जब सब चीज़ लेट ही चल रहा है तो हो सकता है इसका भी लेट कर सकता है। तो कहना मुश्किल है कि कब आएगा, क्योंकि कन्फर्म में यहाँ होना भी मुश्किल है, क्योंकि ऐसा कोई अपडेट भी कोई अफसली भी नहीं आता है जो आपको कोई बता सकता है। तो दोस्तों बस यहाँ आप लोग पीएनपी पर ज़्यादा से ज़्यादा जोर कीजिए, क्योंकि पीएनपी पर ही आपको वो कुछ फाइनल करेंगे और वहाँ से ही आपको आंसर की आने की उम्मीद है। तो जैसे ही अपडेट आएगा निकल के मैं आपको सबसे पहले अपडेट करूंगा, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती संबंधित कोई भी अपडेट यहाँ आती है तो मैं आपको सबसे पहले अपडेट करते रहता हूँ। और दोस्तों देखिए बीएड वाले हैं, बीएड वाले को भी बाहर नहीं किया जा रहा है, सभी को भर्ती लेंगे तो भारी मात्रा में इसमें स्टूडेंट भी आएंगे, क्योंकि शिक्षा मित्र वाले तो पचास हज़ार जाएंगे, उसके साथ जो है बीएड वाले भी जाएंगे और जो बचेंगे तब जनरल वाले का आंकड़ा लिया जाएगा और जनरल ओबीसी एससी एसटी ये सभी जो है सभी को दिमाग लगाया जाए इसमें। तो देखिए सबसे पहले कितना होता है और सीट कमेगा तो हो सकता है देखिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ हम जो सीट बची हुई है बाईस हज़ार सीट, उसको इसमें एडजस्टमेंट किया जाएगा, यानी प्लस कर लिया जाएगा। यदि इसको प्लस करते हैं तो इक्यानवे हज़ार प्लस हो जाएंगे सीट टोटल। यदि इक्यानवे हज़ार क्रॉस कर जाएंगे तो हो सकता है कुछ आपके लिए खुशखबरी हो सकती है। तो देखिए ऐसा कुछ ऐड होगा तो भी मैं आपको अपडेट करूंगा। दूसरी बात ये निकल के आ रही है कि आपका देखिए ये भर्ती हो जाएगी उनहत्तर हज़ार छः भर्ती, तब आपका नाइन्टी थाउजेंड भर्ती फिर से चलाएगा। तो आप लोग तैयारी करते रहिए, हो सकता है तैयारी नहीं करेंगे तो आपको हो सकता है प्रॉब्लम बढ़ सकता है, क्योंकि जब भर्ती निकाल देगा तो उस समय भी दिक्कत होगा। और ये यहाँ देखिए किसको किसको भर्ती लिया जाएगा, क्योंकि स्टूडेंट चार लाख हैं और चार लाख टोटल तो जाएंगे नहीं, क्योंकि इसमें जो भर्ती है उनहत्तर हज़ार ही है और उनहत्तर हज़ार से प्लस हो सकता है बाईस हज़ार इधर जुटेंगे तो टोटल इक्यानवे हज़ार जाएगा, उससे तो अधिक जाएगा नहीं और तीन लाख स्टूडेंट ऐसे ही निकल जाएंगे। तो दोस्तों आप लोग तैयारी में रहिए, बिल्कुल तैयारी करते रहिए। जैसे वो आएगा ऑफिशियल कुछ अनाउंसमेंट किया जाएगा, मैं यहाँ सबसे पहले अपडेट कर दूंगा। तो काम की खबरों के साथ अल्ट अपडेट रहने के लिए NKC News को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ जो भी अपडेट निकल के आती है सबसे पहले मैं यहाँ बताता हूँ आपको। और साथ ही बेल बटन को दबाने के बाद अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और सब ज़्यादा शेयर भी कर देना और लाइक तो सबसे पहले करके जाना। फिर नए अपडेट मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, bye, take care.